गुड मॉर्निंग गाइस, मैं अनुज स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार exampur में। तो दोस्तों सुबह हो चुकी है और मैं आपके सामने लेकर के आ गया हूं आज वोकैबुलरी धमाका। आज हम कवर करने वाले हैं ईडियम और फ्रेसेस। जैसा कि हमने कल आपसे आपको कराए थे ईडियम एंड फ्रेसेस, आज भी हम आपको ईडियम एंड फ्रेसेस कराएंगे। सोच रहे हैं ऐसा कि आपको कुछ दिन ईडियम फ्रेसेस कराए जाए, मतलब ज़्यादा नहीं, चार पाँच दिन इसी इसी वीक। क्या होगा कि आपके ईडियम फ्रेसेस हो जाएंगे लगभग फिफ्टी के आसपास। जब जैसी फिफ्टी हो जाएंगे, वैसे तो मैं बहुत सारे करा चुका हूँ, अभी सी एच एस एल और सी जी एल को देख करके प्रीवियस ईयर्स जितने भी हमारे सी एच एस एल और सी जी एल में आए हुए आपके ईडियम्स हैं उनको टारगेट किया गया है। तो सोचा कि आपको पहले बहुत जल्दी जल्दी करा देते हैं, फिर आपका टेस्ट लिया करेंगे, ठीक है। और टेस्ट होगा आपका कौन सी वाली क्लास में, आपकी ग्यारह बजे वाली क्लास में। तो अगर आपको इनको याद करना है तो साढ़े पाँच बजे वाली क्लास में आओ और हम कोशिश करेंगे सैटरडे को उसका टेस्ट लेने की। तो इसमें कुछ क्वेश्चन मिक्स करेंगे, कुछ नए वाले होंगे, कुछ पुराने होंगे, तो बहुत मस्त टेस्ट होगा। और आपको बात बता दूं, प्रीवियस ईयर्स पे हम काम कर रहे हैं क्योंकि प्रीवियस ईयर्स जो है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको ये पता चल जाता है कि एग्जाम में किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, क्या हमारा पैटर्न रहता है, ठीक है। तो ईडियम फ्रेजेस की बात है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे, जल्दी जल्दी क्लास को अपना कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो सर पहला क्वेश्चन लगा देंगे, क्या है? शाबाश, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड, शाबाश। तो मैं आपसे हमेशा बोलता हूँ कि बच्चा इस क्लास में मैं किसी कमेंट नहीं रीड कर पाता हूँ क्योंकि टाइम इतना नहीं रहता और आपको सारी चीज़ें करानी भी होती हैं। तो पहला क्वेश्चन है आपका वॉच हिज स्टेप। क्या है आपका? Watch his step. Watch his step या वॉच स्टेप भी बोल सकते हैं आप। यहाँ पर चार ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं, walk carefully, watch his friends, behave with cautions, observe the threshold. तो आप एक याद आप एक बात जो है वो बहुत ध्यान से याद रखेंगे, क्या कि आप यहाँ पर वॉच हिज स्टेप्स को देख करके, स्टेप को देख करके हो सकता है आप ये आंसर कर दें ए, क्या ए आंसर कर दें, वॉच केयरफुली। लेकिन आप एक बात याद रखिएगा सभी लोग बहुत ध्यान से, क्या कि अगर आप वॉक केयरफुली कर देते हो तो बच्चा आपका गलत हो जाएगा। जान के, के आपको ये ऑप्शन दिया गया है और आपके S S C C H S L में दो हज़ार चौदह में आपका ये क्वेश्चन आया हुआ है, तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो याद रखेंगे इसका जो राइट आंसर है वो आपका क्या है, सी। क्या है इसका राइट आंसर? सी। यानी कि यहाँ पर दे रखा है आपका बिहेव विद कॉशन। इसको मैं भी एक्सप्लेन कर देता हूँ बहुत अच्छे से। बिहेव विद कॉशन, कॉशन मतलब सभी लोग जानते होंगे सावधान। तो यहाँ पर ये लिखा है वॉच हिज स्टेप का मतलब हो गया, वॉच स्टेप का मतलब हो गया बहुत सतर्कता से व्यवहार करना, बहुत ध्यान से, सतर्कता से, सतर्कता से व्यवहार करना या किसी भी बात का ध्यान रखना, क्या ध्यान रखना, ठीक है। ये क्या हमारा यहाँ पर इसका मीनिंग हो जाता है। क्लियर हो रही बात यहाँ तक? तो इतनी बात समझ में आ जाती है। तो बाकी के जितने भी आ, हमारे ऑप्शन थे वो सारे इरिलेवेंट हैं। राइट आंसर हमारा क्या है यहाँ पर? सी। तो बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। अगले क्वेश्चन का सभी लोग आंसर बताएंगे। हर एक क्वेश्चन को आपको बताया जाएगा बहुत अच्छे से, बिल्कुल आराम आराम से। तो वॉच हिज स्टेप का मतलब क्या है कि जब भी आप, मैं समझा भी देता हूँ एग्जाम्पल के थ्रू, जब भी आप कभी भी किसी मीटिंग में जाएं तो वहां पर क्या है, बहुत सतर्कता रखें, वॉच स्टेप करें, यानी कि बिहेव करें अपने बहुत ज़्यादा व्यवहार में, मतलब बहुत ज़्यादा सावधान रहें वहां पर, ठीक है। अगला आपके यहाँ सामने आ गया टू टेक टू हार्ट, ठीक है। इसका सभी को आंसर बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं, be affected by, to grieve over, to like, to hate, किसी को पसंद करना है ना, किसी को नफरत करना, किसी के ऊपर विलाप करना, ठीक है, और किसी से अफेक्ट हो जाना। तो बच्चा यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा हमारा? ए, यानी क्या होगा? टू बी अफेक्टेड बाय। क्या ऑप्शन दे रखा है आपको? ए दे रखा है यहाँ पर, है ना, ए ही दे रखा है ना, हाँ, तो टू बी अफेक्टेड बाय। ये क्यों होगा? ये यहाँ पर लिखा है टू टेक टू हार्ट, मतलब किसी की भी बात को दिल पर ले लेना। सपोज कीजिए आप किसी सेमिनार में गए, मोटिवेशनल स्पीच में गए और आपने वो सुना, सुन करके आपको ऑप्शन दिख रहा होगा, सुन करके जो है आप बहुत ज़्यादा वहाँ से इंस्पायर हो जाते हो। इंस्पायर होकर आप क्या है, आपने जो मोटिवेशनल स्पीकर था उसकी बात को दिल पर ले लिया। जैसे मैं आपसे बोलूँ कि आपको अपने सी एच एस एल और सी जी एल के एग्जाम तक रुकना नहीं है, चाहे आप आर आर बी स्टेनो की तैयारी करो, चाहे आप एयरफोर्स की, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये क्लास आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपने मेरी बात को दिल पर ले लिया, क्या सर ने बोला ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, आ, आप अफेक्ट हो गए मेरी बात से, तो ये क्या हो गया, आपने मेरी बात को अपने टेक टू हार्ट कर लिया। उम्मीद करता हूँ आपको बात समझ में आ गई होगी। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन लगाते हैं। एग्जाम्पल के साथ साथ आपको बताता रहूंगा ताकि आपको चीज़ें बेहतर तरीके से समझ में आ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। बहुत बढ़िया। तो अगला क्वेश्चन है आपके सामने, to explore every avenue. Clear हो रही बात यहाँ तक? टू एक्सप्लोर एवरी एवेन्यू, ठीक है। आपको इसका आंसर बताना है, सभी लोग इसका आंसर बताएंगे बहुत जल्दी से। वेरी गुड, शाबाश, ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आप एक बात याद रखेंगे, यहां पर दे रखा है आपके सामने टू एक्सप्लोर एवरी एवेन्यू। क्या दे रखा है आपके सामने? To explore every avenue. आप एक बात याद रखेंगे, मैं आपको उसको याद कराऊंगा कि आपको अपनी लाइफ में जितनी भी आपके सामने अपॉर्चुनिटी आएंगी, आपको क्या करना है, कोशिश करते रहना है, हर एक अपॉर्चुनिटी को क्या करते रहना है, एक्सप्लोर एवेन्यू करते रहना है। यानी कि इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा यहाँ पर क्या ऑप्शन दे रखा है यहाँ पर, D is the right answer of this question, to try every opportunity, यानी कि हर संभव, हर संभव प्रयास करना। क्लियर हो रही बात यहाँ तक? यानी क्या दे रखा है हमारे ऑप्शन यहाँ पर, टू ट्राई एवरी अपॉर्चुनिटी, मतलब हर एक संभव प्रयास करना, हर एक कोशिश करना। तो वहां पर ये क्या आता है आपका यहाँ पर, तो आपको भी क्या है, हर क्या करना है, एक्सप्लोर एवरी एवेन्यू करना है। क्लियर हो रही है बात यहाँ तक? चलिए बहुत बढ़िया, है ना। एक आप या, बात याद रखेंगे, यहाँ पर एक और ईडियम आ चुका है, ठीक है, उसको भी जरा देख लेते हैं। हमारा यहाँ पर दे रखा है कि टू स्कॉट द वाइल्डरनेस, एक ईडियम फ्रेसेस होता है आपका इन द वाइल्डरनेस, जिसका मतलब होता है lacking of one's former power. क्या होता है आपका? Lacking of one's former power, यानी कि पहले जैसी शक्ति ना रहना। ये जो है हमारा इसका जो मीनिंग है वो कौन से ईडियम का है आपका, है इन द वाइल्डरनेस। इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा, अच्छा है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। बढ़िया, शाबाश। अगले क्वेश्चन के लिए सभी लोग तैयार रहिए। ये क्लास आपकी सुबह डेली साढ़े पाँच बजे होती है, लगभग 114 आपकी क्लास हो चुकी है, तो आपको सभी क्लास को कवर करना है। यकीन मानिए आप बहुत कुछ यहाँ से अपनी क्लासों से, यानी कि जो क्लास आपकी सुबह साढ़े पाँच बजे होती है, आपको आने वाले एग्जाम में वोकैबुलरी दिखाई देगी। बहुत अच्छी क्लास है, हम ईडियम फ्रेसेस कर, कवर कर रहे हैं, सिनोनिम एंटोनिम हम ट्रिक से करते हैं। बच्चा यहाँ पर ईडियम फ्रेसेस को आपको समझा सकता हूँ, यहाँ पर कोई भी ट्रिक नहीं है। तो हो सकता है आपको ये लगे कि सर सिनोनिम एंटोनिम को आप ट्रिक से बताते हो, बड़ा मजा आ जाता है, यहाँ आप सिंपली बता रहे हो। बच्चा यहाँ पर समझा दूंगा आपको, ट्रिक यहाँ पर कोई यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। तो हमारे सामने क्या आ गया, फेल बैक। हमारे सामने क्या दे रखा है उसने, फेल बैक, ठीक है, फेल बैक, फॉल बैक, ठीक है, सेकंड फॉर्म दे रखी है उसने यहाँ पर। तो याद रखेंगे कि फेल बैक मतलब होता है यहाँ पर, यहाँ पर पीछे हटना। क्या होता है, पीछे हटना, है ना, पीछे हटना। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ पर टर्न बैक। क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पर, टर्न बैक। क्लियर हो रही बात यहाँ तक। अगर मैं और ऑप्शंस की तरफ निगाह डालूं तो यहाँ पर लिखा हुआ है fell on the ground, ground पर फेल हो जाना, ठीक है, मतलब कि ग्राउंड पर लेट जाना, गिर जाना, ठीक है। यील्ड मतलब होता है समर्पण के सेंस में आता है, मानने के सेंस में। रन बैक मतलब भागना, पीछे भागना। टर्न बैक का मतलब होता है पीछे हटना। तो राइट आंसर क्या है हमारा यहाँ पर, ये है। जितने भी ईडियम फ्रेजेस में ऑप्शंस होते हैं वो बहुत ही इररिलेवेंट होते हैं, बेतुके बनाते हैं, मीनिंग भी नहीं निकलता। हम जो है कोशिश करेंगे राइट आंसर पर पहुंचने की, और जहां कोई इंपॉर्टेंट ईडियम दिख जाएगा मुझे इसके अलावा तो मैं आपको जरूर बता दूंगा। तो सर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। शाबाश, बहुत बढ़िया, वेरी गुड।
अगला है the parents are in high spirits as their son has got a decent job. हाँ बहुत बढ़िया, वेरी गुड, शाबाश। तो आपके साथ भी यही होगा, अगर आपके, आपको जॉब मिल जाएगी ना तो आपके जो माता पिता हैं वो क्या हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे। यानी कि कैसे आ जाएंगे वो, in high spirit, in high spirit, यानी कि क्या हो जाएंगे वो, बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे। बहुत ज़्यादा खुश के लिए क्या आता है आपका, चीयरफुल, बहुत अधिक, अत्यधिक प्रसन्नता। क्या प्रसन्नता, अत्यधिक अपने आप लगा लेना। तो क्या होता है इसका मीनिंग, इन हाई स्पिरिट मतलब कि बहुत ज़्यादा खुश होना। जैसे आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो आपके मदर एंड फादर बहुत ज़्यादा कैसे हो जाएंगे, इन हाई स्पिरिट हो जाएंगे। तो बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है बच्चा यहाँ पर, like a bull in the china shop. क्या है आपका, like a bull in a china shop. समझा देता हूँ आपको क्या लिखा रखा है यहाँ पर, like a bull in the china shop. आपको सब इसका आंसर बताना है, like a bull in a china shop, ठीक है। इन आ है प्रधान ही है, इन अ चाइना शॉप, ठीक है। ये कुछ मतलब लेता है हमारा इस तरीके का। सपोज कीजिए मतलब ये सेंस दे रहा है कि बहुत अच्छा है और वहां पर कोई चीज अजीब सी है। सपोज कीजिए मतलब कहते हैं, कहावत बोलते हैं कि शीश महल में बंदर, मतलब बहुत जबरदस्त चीज है आपके सामने और वहां पर कोई बेकार चीज, खराब चीज रखी हुई है, बेतुकी, एब्सर्ड। क्या बताया था आपको एक वर्ड, एब्सर्ड। और एब्सर्ड को याद, याद कैसे, कैसे कराया था मैंने, कैसे कराया था आपको, एब्सर्ड था जिसका मीनिंग क्या था, बेतुका। और याद कैसे कराया था मैंने आपको इससे, बेसुर। बेसुर कोई, ये तो क्या थी हमारी ट्रिक थी ना, बेसुर। बेसुर को याद, एब्सर्ड को कैसे याद कराया था मैंने, बेसुर से, क्योंकि एब्सर्ड में क्या छुपा है आपका, बेसुर, है ना। तो जो बेसुर है वो कैसा है, बेतुका है। तो ये आपको मैंने बता दिया। तो मैं आपको क्या बता रहा हूँ, जब किसी शीश महल में कोई बेतुकी चीज होती है तो वहां पर हम क्या यूज, यूज करते हैं, like a bull in the china shop. तो हमारा जो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा वो हमारा ए हो जाएगा, अ क्लमजी पर्सन। क्लियर हो रही बात यहाँ तक? अ क्लमजी पर्सन जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। मतलब कैसा पर्सन, जो कैसा हो, बिल्कुल बेकार हो, एब्सर्ड हो। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पर, ए। ठीक है, इसलिए यहाँ पर उसने बात बोली है we can not depend on him. मैं समझा देता हूँ आपको, हम क्या है उसके उस पर डिपेंड नहीं हो सकते। क्यों? फॉर इस, फॉर दिस असाइनमेंट, इस असाइनमेंट के लिए as it needs careful handling, क्या है, इसको जरूरत है असाइनमेंट को एक मतलब, अ, कह दो अच्छे हाथों में जाने के लिए, केयरफुल मतलब जो क्या हो उस काम को लेकर के केयरफुल हो। एंड ही इज लाइक, और वो कैसा एक क्लमजी पर्सन है, इसलिए हम उस पर डिपेंड नहीं हो सकते हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बहुत अच्छे, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर।
अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, यहाँ पर आपका मेक अमेंड्स फॉर, क्या है आपका? मेक, मेक अमेंड्स फॉर, इसका आप सभी को आंसर बताना है। मेक अमेंड्स, ठीक है, इसका आपको इसका आंसर बताना है। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। तो चार ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं, कन्फेस, कंपनसेट, इंप्रूव और पे डेप्ट। याद रखेंगे यहाँ पर जो मेक अमेंड्स फॉर दे रखा है उसका जो मीनिंग होता है वो होता है किसी भी चीज़ की क्षतिपूर्ति करना, मतलब उसका एक तरीके से हर्जाना करना या उसकी कमी को पूरा करना। तो हमारे लिए जो वर्ड यहाँ पर यूज होता है वो क्या होता है हमारा कंपनसेट। क्या होता है? कंपनसेट। कंपनसेट का क्या मतलब होता है? मुआवजा देना। क्या होता है वैसे? मुआवजा, है ना, या बोल दो किसी चीज़ की कमी पूरी करना। ये बहुत सारे सेंस में आता है। क्लियर हो रही बात? शाबाश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बहुत आसान सा था ये, बाकी सारे ऑप्शंस कैसे हैं। कन्फेस मतलब कि स्वीकारना, माफी मांगना, ठीक है, बहुत बढ़िया, ओके। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बहुत अच्छा क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने। ये बहुत अच्छे अच्छे हैं और सारे प्रीवियस एग्जाम में आए हुए हैं, तो इसको इग्नोर मत करना। और छोटी सी क्लास है, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, समझा दूंगा मैं आपको अच्छे से, ठीक है। याद बच्चा आपको ही करना है। बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर दे रखा है आपका सेट द बेट। क्या दे रखा है आपका? Set the bait. Set the bait का मतलब होता है कि किसी को जाल में फंसाना, मतलब किसी के लिए जाल को, मतलब जाल बिछाना। तो इसलिए यहाँ पर जो एटीएस होती है ना टीम, आपने सुना भी होगा, अक्षय कुमार की मूवी आई थी, है ना, नाम मुझे याद नहीं आ रहा, है ना, शायद बेबी मूवी थी आई थिंक, जिसमें वो क्या काम करता है, एक वो एटीएस में होता है, एटीएस टीम में, और वो क्या काम करता है, जाल बिछाता है। तो वो क्या काम क्या काम करता है, सेट द बेट करता है, यानी कि लेड द ट्रैप, है ना, ये दे रखा है ना आपका, हाँ, लेड द ट्रैप, जाल बिछाना। क्लियर हो रही बात यहाँ तक? बहुत बढ़िया, शाबाश। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। बहुत आसान सा था, मतलब कि जाल बिछाना। क्लियर हो रही बात, लेड द ट्रैप, बहुत अच्छे, वेरी गुड। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका to win laurels, to win laurels. आपको सभी के, आप सभी को इसका जो है आंसर बताना है, क्या होगा। To be victorious in a game, to memorise, to be disappointed, to earn great passage prestige. आप याद रखेंगे टू विन लॉर्ड्स का मतलब होता है ख्याति प्राप्त करना। क्या? ख्याति मतलब प्रेस्टीज प्राप्त करना, है ना, ख्याति मिलना, ख्याति प्राप्त करना। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो हमारा डी हो जाएगा, यानी कि क्या हो जाएगा हमारा टू अर्न ग्रेट प्रेस्टीज, यानी कि बहुत अधिक सम्मान पाना, बहुत अधिक ख्याति प्राप्त करना। ये इस सेंस में हमारा क्या होता है, हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चा, डी, टू विन लॉर्ड्स मतलब to earn great prestige. Clear हो रही बात? तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर।
बहुत अच्छे, शाबाश। लास्ट आपके सामने बहुत अच्छा है, टू बरी द हैच, आपको इसका आंसर बताना है। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। टू क्या आपके सामने दे रखा है, टू बरी द हैच, ये बहुत अच्छे अच्छे हैं, टू बरी द हैच, ठीक है, बहुत बढ़िया। इसका मतलब जो होता है वो होता है आपका शांति बनाए रखना या शांति रखना, है ना, मतलब शांति रखना। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, बिना सोचे टू मेक पीस। क्या हो जाएगा हमारा, to make peace, to bury the hatchet, to make peace. Clear हो रही बात, यानी कि एक सेंस में आता है शांति रखने के सेंस में, to keep a secret, secret को नहीं, टू ऑब्टेन मनी, मनी बनाना, पैसा बनाना, टू मेक फ्रेंड, दोस्त बनाना नहीं। हमारा जो राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चा यहाँ पर आपका बी हमारा राइट आंसर है, टू मेक पीस। क्लियर हो रही बात यहाँ तक? तो मैं आप सभी से बोलूंगा ये बहुत अच्छी क्लास है। ईडियम फ्रेजेस मैंने आपको दस करा दिए दस बारह मिनट के अंदर अंदर। ऐसे हम बढ़ेंगे, कल आपके सामने सिनोनिम एंटोनिम लेकर के आएंगे, ट्रिक्स बताएंगे, ठीक है। दो क्लास रखी हमने ईडियम फ्रेजेस की, अगली क्लास हम लेकर के आएंगे सिनोनिम की। तो आप ऐसे ही तैयार रहिए, आपके सामने बहुत अच्छा टेस्ट भी लाया जाएगा। रात ग्यारह बजे आपका प्रैक्टिस सेशन होता है। कल हमने वहाँ पर वहाँ पर आपको क्लोज टेस्ट कराया था। अगर आप वास्तव में सी एच एस और सी जी एल के लिए बहुत ज़्यादा सीरियस हो तो इन दोनों क्लास को बहुत जल्दी से अटेंड करो, ये आपकी, आपकी प्रिपरेशन में चार चांद लगा देंगे, ये मेरा आपसे पक्का वादा है। और हमेशा मैं आपसे कहता रहता हूँ, हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, गुनगुनाते रहना, टेंशन नहीं लेनी क्या, सब बढ़िया होगा, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे आने वाली आपकी अगली क्लास में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और गुनगुनाते रहिए। जय।